नमश्कार आप देख रहे हैं हर्याना निजए एक्षप्रस मैं हूं आपके साथ काजल आए रुख करते हैं इस वक्त की बड़ी कबर की होग हर्याना के क्रशी और किसान कल्यान पशुपालन डेरी एवं मत्सेपालन मंतरी जेपी दलाल ने कहा है कि हर्याना को मत्सेपालन का हब बनाया जाएगा उन्होंने कहा कि हर्याना में मत्सेपालन के शेत्र में अपार संभावनाए है जेपी दलाल इसी संदर में लाली स्थित केंदर सरकार के उपग्रम सी आई एफ सेंटर के वग्यानिकों से बातचीत कर रहे थे जेपी दलाल ने कहा कि प्रदेश के खारे पानी के शेतर में प्रोसेसिंग यूनिट साबित की जाएगी तकी किसान मत्से के अपने उत्वाद का सीधा निर्याद कर सकें उन्होंने कहा कि उत्तर भारत में कोई प्रोसेसिंग यूनिट नहीं है बीज भी उफलब्द नहीं है बीज को हैदराबाद से लेकर आते हैं और वही के व्यापारी यहां से मचली खरीद कर ले जाते हैं और प्रोसेसिंग करके उसका निर्याद करते हैं उन्होंने कहा कि यहां पर प्रोसेसिंग यूनिट लगने से कोई भी किसान होगा शोशन नहीं कर पाएगा मत्य पालन मंत्री ने कहा कि लाली में जल्द ही प्रियोकशाला का शुभारम होगा रातक से हमारे समवाद दातर इंकुपरमार की रिपोर्ट खारे पाने का इडाका है उसमें कि यहीं पर उसको प्रोसेसिक करके डिरेक्ट एक्सपोर्ट हो ताकि किसानों का कोई सोचन ना कर से लैब और बीज के बारे में भी सर आपने चर्चा किया है अभी लैबरोटरी चालू हो जाएगे एक एड़ महीने के अंदर यहां लाली में और हमारा वाग जो है और भी लैबरोटरी सेंट करेगा एक हम एक्षिलन चेंटर ओफिस्री गरवा में बना रहे है सर्सा में भी हम बनाएगे और उससे क्या होगा कि किसान डैस करने में उसको अच्छी क्वालिटी काfundी में उसको टैनिंग देने में और उसके जो बादन को सही मार्किट की कहा ऑस्टा हो सकी है सरतरे क्याय में दोस्ता झाल झाल